जय हिंद, हरे कृष्णा, राधे राधे सभी को। कैसे हो आप सब लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे। So as we all know, काफी बच्चे बार बार एक सवाल पूछ रहे हैं, बड़ा कॉमन सवाल है बट बहुत इंपॉर्टेंट सवाल भी है। कई बच्चे बोल रहे हैं मैम हमारा ना लास्ट अटेम्प्ट है, ठीक है, या फिर मैम हम किसी वजह से जो है लास्ट वाला अटेम्प्ट है ना जो क्लियर नहीं कर पाए थे, तो हम अब क्या करें कि हमारे जितने भी केमिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं वो हम सारे जो है अटेम्प्ट कर पाए, ना सिर्फ अटेम्प्ट कर पाए बट उनको सही तरीके से जो है उसके अंदर एक्सेल भी कर पाए। सो, uh, क्या इसके लिए कोई राज है, कोई uh, जड़ी बूटी है तो बता दीजिए। तो चलिए चर्चा करते हैं हम इसके ऊपर। बट उससे पहले आप सबसे पहले काम करेंगे, सेशन को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करा नहीं है तो do not forget the drill, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यही आपका अपना चैनल है जिसके ऊपर सारी इंपॉर्टेंट Defence रिलेटेड जो भी आपको नॉलेज है प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है जी, चलिए सो बात करते हैं हम अपनी जड़ी बूटी के बारे में। बट जड़ी बूटी बताने से पहले एक राज की बात बता देती हूँ, किसी को आपको बतानी नहीं है, ठीक है, वो सुनो। दैट इज, आपको हर रोज ना एक दवाई लेनी है, ठीक है, और ये दवाई आपको प्रिस्क्राइब कौन कर रहा है, समझ गए? तो आइए जरा बात करते हैं उस पर, ठीक है। सो, डॉक्टर श्वेता का यही कहना है कि सबसे पहले तो आपको एक काम करना है, दैट इज आपको कंसिस्टेंट रहना है, क्योंकि काफी बच्चे सपना लेने की हिम्मत रखते हैं बट सपने के लिए जो मेहनत करनी है वो करने के लिए तैयार नहीं होते। दैट मीन्स इनकंसिस्टेंट हो जाते हैं, ठीक है, समवेयर लेथार्जिक हो जाते हैं, आलसी हो जाते हैं कि हाँ चल अभी तो बहुत दिन है, थोड़े दिन के बाद शुरू करूँगा, या आज रेस्ट ले लेता हूँ, या आज शादी है, या आज मैं मेरे को बुखार है, या आज मैं बीमार हूँ, मेरा मूड सही नहीं है, मैं थोड़ा अपसेट हूँ, वगैरह वगैरह। तो रीजंस बहुत हैं, ठीक है। चाहो तो एक पॉजिटिव रीजन देखो, दैट इज आपका एनडीए का गेट, या फिर आप नेगेटिव रीजंस देखो जो आपको पुल बैक करें, ठीक है। कहने का मतलब है कंसिस्टेंट आपको रहना है। दूसरी बात, प्रैक्टिस की आपको ना हाई डोज लेनी है बेटे, ठीक है। पेशेंट जी, आपको डॉक्टर की यही सलाह है कि आपको प्रैक्टिस की हाई डोज लेनी है। तीसरी बात, आपको एक टीचर के ऊपर यू नो फेथ होना चाहिए। एक टीचर को आप सिलेक्ट कर लीजिए एंड दिल जान से उसी टीचर को आप फॉलो कीजिए। और मैं यहीं खड़ी हूँ, पूरी टीम यहीं पर खड़ी है। देखो ना कैसे आपका रिजल्ट जो है चमकेगा, ठीक है। यदि आप एक टीचर को दिल जान से फॉलो करेंगे और रेगुलरली करेंगे, कंसिस्टेंटली करेंगे, तो ये तो आपको हर रोज दवाई लेनी है, ठीक है। अब इसके बाद बात करें तो डाइट में क्या खाना है मैम? डाइट में खाने का मतलब ये है कि क्या ऐसा करें, क्या ऐसा फॉलो अप लें कि केमिस्ट्री में फुल फुल मार्क्स आ जाए, ठीक है। सो आइए मैं आपको बताती हूँ बेटे, इस बारी बहुत झप्पड़ फाड़ परफॉर्मेंस किसने दिया है आपका? ऑक्सीडेशन रिडक्शन भाई साहब ने, ठीक है। ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ठीक है, लगभग तीन क्वेश्चंस उसमें देखने को आपको मिले थे, ठीक है। नेक्स्ट एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स की जो बेसिक डेफिनेशंस है ना, वो आपको करनी है, ठीक है। बेसिक डेफिनेशंस बोला है मैंने, ज्यादा हार्डकोर में मत जाना। फिर आपको एटॉमिक मॉडल्स की जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। ये ना सिर्फ आपको फिजिक्स केमिस्ट्री में हेल्प करेंगे, बट फिजिक्स में भी आपको ये हेल्प करेंगे। कौन कौन से मॉडल हैं? रदरफोर्ड सर हैं, ठीक है, आपके <clears throat> जे जे थॉम्सन सर है, डॉल्टन सर हैं, ठीक है, आपके बोहर सर हैं। ये चार लोग, इनकी डिस्कवरीज कि इन्होंने किसकी की थी और क्या बताया था, क्या ड्रॉबैक्स थे, ये सब आपको अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए। फिर आपको पीरियोडिक क्लासिफिकेशन अटेम्प्ट करने के लिए एक रामबाण इलाज बताती हूँ कि आपको जो है सबसे पहले तो एक से बीस तक एलिमेंट्स रटे हुए होने चाहिए, ग्रुप 18 रटा हुआ होना चाहिए, ग्रुप 17 रटा हुआ होना चाहिए, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर की पोजीशंस पता होनी चाहिए, एल्यूमिनियम, ठीक है, इन सब की पोजीशंस, और साथ ही साथ मेटलॉइड के छः छः सात मेटलॉइड्स हैं, आपको पता होने चाहिए। मैं गारंटी दे रही हूँ कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में, ठीक है। ट्रेंड्स पर आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मैं ये भी बता देती हूँ, ठीक है। पर ट्रेंड्स पे आंसर तभी दे पाओगे जब ये आपको पता होगी। 120 एलिमेंट्स याद करने को नहीं बोला, हार्डली आपको जो है 30 से 35 एलिमेंट्स याद करने को बोला है, वो भी नाम बताए हैं कि कर लेना, इसी से ही आएगा, ठीक है। उसके बाद देखो आपको जाना है मैटर एंड कंपोजिशन में। मैटर एंड कंपोजिशन में अगेन आपको बेसिक बेसिक पढ़ना है, ठीक है, बेसिक, बिल्कुल बिल्कुल बेसिक, ठीक है। आपको सेपरेशन टेक्निक्स की अच्छी आइडिया होना चाहिए कि कब कौन सी सेपरेशन टेक्निक आप इस्तेमाल करेंगे, ठीक है।
जैसे इवेपोरेशन, ठीक है, आपका इवेपोरेशन हो गया, आपका डिस्टिलेशन हो गया, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन हो गया, सिंपल हो गया, ठीक है, ये सब बातें आपको अच्छे से पता होना चाहिए। फिर आपको जो है प्रोसेसेस का आइडिया होना चाहिए, डेपोजिशन, कंडेंसेशन, सब्लिमेशन, ये सब बेसिक सी बातें हैं। बस इतना कर लोगे, matter and composition done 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 है। उसके अलावा एक बात और, effect of temperature and pressure कोई नहीं पढ़ाता है, मैं हमेशा पढ़ाती हूँ। एंड टेम्परेचर और प्रेशर का इफेक्ट का सवाल पेपर में बन जाता है, तो कहीं ना कहीं जिनका एक आधा क्वेश्चन भी छूटता है मैं तो वो भी कवर करवा देती हूँ, ठीक है। उसके बाद आओ मेरे साथ, नेक्स्ट बात आपको पकड़नी है, that is acid bases and salts को, ठीक है। Acid bases and salts basic theories पता होनी चाहिए कि आर्हीनियस सर ने क्या बोला आपको, ठीक है, ब्रॉन्स्टेड लाउरी सर ने क्या बोला, लुइस सर ने क्या बोला, ये तीनों साइंटिस्ट ही थे, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए क्या थियरीज दी इन्होंने, ठीक है। उसके बाद आपको आ जाना है थोड़ा नीचे, दैट इज सॉल्ट्स के पास, ठीक है। पांच सॉल्ट्स बता रही हूँ, पेपर में इससे बाहर नहीं आएगा। Baking soda, bleaching powder, plaster of Paris, gypsum and washing soda, ठीक है, ठीक है, और कास्टिक सोडा, पांच छह सॉल्ट्स हैं, बाहर नहीं आएगा इनसे सवाल, ठीक है। फिर आओ थोड़ा और नीचे, नेक्स्ट है नॉन मेटल्स और मेटल्स के बारे में बेसिक बेसिक बातें, डेफिनेशंस और उनकी रिएक्शंस, हल्की फुल्की, ठीक है। उनका जनरल नेचर, जैसे सोडियम बड़ा रिएक्टिव है, उसको हम स्टोर करते हैं केरोसिन में, क्यों रिएक्टिव है, पानी के साथ रिएक्टिव है, केरोसिन में स्टोर करना पड़ता है हमको। पोटेशियम का भी यही हाल है। फिर फॉस्फोरस के बारे में, वाइट होता है, रेड होता है, रेड को हम माचिस में यूज़ करते हैं, स्टेबल होता है, वाइट नहीं यूज़ करते, अनस्टेबल होता है, बट वाइट ग्लो करता है डार्क में। फॉस्फोरस को हम स्टोर करते हैं पानी के अंदर, ऐसे बेसिक सवाल, ठीक है। मैटर एंड कंपोजिशन में भी कुछ बेसिक सवाल हैं, जैसे एलपीजी, सीएनजी, ठीक है, कोल गैस, ठीक है। फिर आते हैं डायमंड, ग्रेफाइट, जो कि कार्बन के एलिमेंट्स हैं, फुलरीन, एलोट्रॉप्स है बेसिकली, ठीक है। ग्रेफाइट, डायमंड, आपका फुलरीन हो गया, ग्रेफीन हो गया, ये सब बेसिक्स, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आपको क्या करना है, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री से ज़्यादा कुछ करना नहीं आपको, आपको पॉलीमराइजेशन का आइडिया होना चाहिए, हाइड्रोजिनेशन, बस इतना कर लिया, लाइफ सॉर्टेड है हमारी, ठीक है। बट प्रैक्टिस की डोज आपकी हाई रहनी चाहिए, ये डॉक्टर ने आपको रेकमेंड कर दिया ना, ठीक है। उसके अलावा एक लास्ट बात, मैम परहेज क्या क्या करें? परहेज वही बात है, रिसोर्सेज जो है अपने लिमिटेड रखो। ये नहीं मैं ये भी पढ़ लूँ, मैं ये भी पढ़ लूँ, मैं ये साइड भी देख लूँ, मैं ये बुक भी उठा लूँ, मैं प्रीवियस ईयर भी उठा लूँ, मैं सब कुछ कर लूँ, ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। पेपर में क्या करके जाना है से समझदारी वाली बात ये होती है कि क्या छोड़ के जाना है और किस टीचर के थ्रू हमको इस चीज़ को फॉलो करना है, ठीक है। तो एक टीचर पकड़िए, अभी तक आपने नहीं पकड़ा है, टीचर को पकड़िए, एक उस पर ट्रस्ट बिल्डअप करिए, उनकी क्लासेस को चेक करिए, देखिए ये क्या सही सोर्स है आप लोगों के लिए, तो उस सोर्स को फाइनल करके उसको आंख मूंद करके भरोसा कर लो, टीचर आपकी नैया पक्की पार लगाएगा, कह दिया, ठीक है। उसके बाद अगेन लथार्जिक नहीं होना है, आलस का समय आ गया है, ठीक है, दैट इज सर्दियाँ, तो रज़ाई में बैठने से अच्छा है कमरे में एक टेबल चेयर लगा लो, पढ़ना है टेबल चेयर पे बैठो, ठीक है। सोने के लिए ही बेड को इस्तेमाल करें, बेड पे पढ़ोगे तो पढ़ जाओगे, फिर पढ़ जाओगे, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा इन चीज़ों का ध्यान रखें, ठीक है। सो आई होप ये आपके लिए बातें जो है बहुत बेनिफिशियल होंगे, और अगर आप इनको दिल जान से फॉलो करोगे तो आपकी ये जो डाइट है ना कारगर रहेगी आप लोगों के लिए, ठीक है। सो ये सब आपको करना है। अगर सेशन अच्छा लगा सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम बच्चे इसका फ़ायदा उठा पाएँ, ठीक है। और यदि आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या ख्याल है इस डॉक्टर की डाइट प्लान के ऊपर, ठीक है। हरे कृष्ण, राधे राधे सभी को, हरि बोल, बाय बाय, जय हिंद।